Hello everyone, welcome back to the channel. So आज हम जी ट्वेंटी समिट के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें यहाँ पर देखने वाले हैं और ये समिट अभी ऑन गोइंग है। आज और कल के दिन ये कंप्लीट हो जाएगी कल, और इसके लिए जी ट्वेंटी कंट्रीज़ के लीडर्स यहाँ पर मौजूद हैं भारत में। और अभी एक और चीज़ भी ऐड हो गई है याद करने के लिए, वो ये है कि अफ्रीकन यूनियन भी जी ट्वेंटी का पार्ट बन गया है। तो अब से इसे हम जी ट्वेंटी नहीं, ऑफिशियली ये जी ट्वेंटी वन हो गया है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले प्रेसिडेंट कंट्री कौन सी है? इंडिया है। इंडिया में होस्ट हो रहा है ये। पीएम नरेंद्र मोदी चेयर कर रहे हैं इसको, चेयरमैन इसके बने हैं, चेयरपर्सन, पार्टिसिपेंट। सारी जी ट्वेंटी कंट्रीज़ इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। जी ट्वेंटी समिट की थीम क्या है? वसुधैव कुटुंबकम। जी जी ट्वेंटी समिट का वेन्यू है भारत मंडपम, नई दिल्ली में, प्रगति मैदान में, इंटरनेशनल एग्जीबिशन कन्वेंशन सेंटर, ठीक है। नौ से दस सितंबर ये कंप्लीट होगी जी ट्वेंटी समिट। छः एजेंडा हैं इस समिट के: green development, climate finance, inclusive growth, digital economy, public infrastructure, technology transformation and reforms for women empowerment for socio economic progress. अब यहाँ अफ्रीकन यूनियन की बात की जाए तो जी ट्वेंटी में ये भी शामिल हो गया है। एटीन्थ समिट है ये जी ट्वेंटी की जो अभी हो रही है और इसमें अफ्रीकन यूनियन शामिल हो गया है, फुल मेंबर बन गया है। अफ्रीकन यूनियन एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें पचपन मेंबर स्टेट्स शामिल हैं जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की कंट्रीज़ हैं, ठीक है। अफ्रीकन यूनियन का हेडक्वार्टर है अदिस अबाबा, इथियोपिया में। चेयरपर्सन है इसके अजाली असोमानी, ये भी भारत में आए हुए हैं। और आपने वीडियो भी देखी होगी, नहीं देखी है तो देखिए जाकर, इंपॉर्टेंट है ऐसे इवेंट्स को देखना, ठीक है। अब जी ट्वेंटी लोगो और थीम की बात करें तो जी ट्वेंटी का लोगो इंडियन नेशनल फ्लैग से इंस्पायर्ड है, जिसमें सैफरॉन, वाइट, ग्रीन और ब्लू ये कलर सभी शामिल किए गए हैं। लोगो आपने देखा होगा प्लैनेट अर्थ उसमें मेंशन की गई है विद the lotus, जो कि इंडिया का नेशनल फ्लावर है, जो कि रिफ्लेक्ट करता है ग्रोथ एमिड चैलेंजेस। जो अर्थ है ये क्यों इसमें जी ट्वेंटी के लोगों में बनाई गई है? ताकि इंडिया का जो pro planet approach to life है इसको दिखाया जा सके, इसको रिफ्लेक्ट किया जा सके, ठीक है। और फिर लोगों के नीचे भारत लिखा हुआ है देवनागरी स्क्रिप्ट में। थीम क्या है तो हमने देख ही लिया, वसुधैव कुटुंबकम या फिर one earth one family one future. ये जो वसुधैव कुटुंबकम है, महा उपनिषद जो हमारा संस्कृत टेक्स्ट है एंशिएंट, उससे लिया गया है। ये रहा logo, blue white saffron green ये कलर्स हैं। फिर ये अर्थ है, लोटस ये बना हुआ है जो कि हमारा नेशनल फ्लावर है, भारत लिखा हुआ है। और इस लोटस में आप देखेंगे तो सेवन पीटल्स हैं। इन सेवन पीटल्स का मतलब क्या है? तो इनका मतलब है सात कॉन्टिनेंट्स जो ग्लोब में हैं उनसे है, ठीक है, जो पूरे विश्व को एक साथ लेकर आते हैं। अब ये जी ट्वेंटी मेंबर के हेड कौन से हैं जो भारत में आए हुए हैं? तो इंडिया होस्ट है, नरेंद्र मोदी हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं जो कि चेयरपर्सन हैं जी ट्वेंटी मीटिंग के। अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट अल्बर्टो फर्नांडिस आए हुए हैं भारत में। फिर ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथनी एल्बनीज, ब्राज़ील के प्रेसिडेंट हैं लूला द सिल्वा, कनाडा के जस्टिन ट्रूडो, ये भी भारत आए हैं। चाइना से चाइना के पी एम भारत आए हैं, जो वहाँ के सुप्रीम लीडर हैं जी जिनपिंग, वो भारत नहीं आए हैं। और इसके अलावा रशिया के भी जो सुप्रीम लीडर हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने भी ये मीटिंग को स्किप किया है। ठीक है, तो चाइना और रशिया इन दोनों के लीडर्स नहीं आए हुए, सुप्रीम लीडर नहीं आए हुए हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव आए हुए हैं, बाकी सबके सुप्रीम लीडर आए हैं। चाइना से ले कियांग वहाँ के पी एम या प्रीमियर जिनको बोलते हैं वो आए हुए हैं। फिर फ्रांस से इमैनुअल इमैनुअल मैक्रोन वहाँ के प्रेसिडेंट हैं। जर्मनी से वहाँ के चांसलर ओलाफ स्कोल्ज आए हुए हैं। फिर इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो भी मौजूद हैं। इटली के पी एम जॉर्जिया मिलोनी, जापान के पी एम फूमियो किशिदा, मैक्सिको के प्रेसिडेंट हैं एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर और रशिया के फॉरेन मिनिस्टर, जैसे मैंने बताया सुप्रीम लीडर नहीं आए हैं, फॉरेन मिनिस्टर आए हैं सर्जेई लावरोव। उसके बाद सऊदी अरबिया, ये भी जी ट्वेंटी का मेंबर है, सलमान बिल सल सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद वहाँ के किंग आए हुए हैं। फिर साउथ अफ्रीका से वहाँ के प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा आए हैं। साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट यून सुक योल भी हैं। टर्की के प्रेसिडेंट रेसेप तैयब रेसेप तैयब एर्डोगन भी आए हुए हैं। फिर यू के के prime minister Rishi Sunak, U S के प्रेसिडेंट जो बाइडेन भी भारत में हैं और इन्होंने अपनी विजिट जो है थोड़ी सी बढ़ा भी दी है, तीन दिन तक ये भारत में रुकेंगे। यूरोपियन यूनियन यूरोपियन यूनियन की तरफ से यूरोपियन कमीशन के president Ursula von der Leyen आए हुए हैं और यूरोपियन यूनियन की तरफ से President of the European Council Charles Michel भी भारत में आए हुए हैं। अब कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जो गेस्ट कंट्रीज़ हैं इस समिट में, जो कि मेंबर्स के अलावा जिनको इनवाइट किया गया है। ये गेस्ट कंट्रीज़ हैं Bangladesh, Egypt, Mauritius, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यू ए ई। अब ये चीज़ याद रखिएगा, स्पेन की तरफ से फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट वहाँ के नादिया सेल्विनो आए हैं। वहाँ के प्रेसिडेंट आने वाले थे स्पेन के प्रेसिडेंट, लेकिन एंड मोमेंट पर ही सात सितंबर को वो positive Covid nineteen positive test हुए थे, जिसकी वजह से वो जी ट्वेंटी समिट जिसकी वजह से वो जी ट्वेंटी समिट अटेंड नहीं कर सके और उनकी तरफ से फिर फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट स्पेन के भारत में आए हैं। अब ये ट्रॉयका की बात चल रही है, तो ट्रॉयका क्या है? ये वही है जो हम लोग याद करते हैं एग्जाम के लिए भी। कोई भी प्रेसिडेंसी है तो जो लास्ट प्रीवियस प्रेसिडेंसी थी, अभी करंट की है या फिर अपकमिंग है, इन तीनों को मिलाकर कहा जाता है ट्रॉयका। अब जैसे दो हज़ार तेईस है, आप लोग याद करते हैं ना कि कोई समिट है, कोई मीटिंग है, कॉन्फ्रेंस है, दो हज़ार बाईस में कहाँ हुई थी, लास्ट ईयर कहाँ हुई थी, इस साल कहाँ हो रही है और नेक्स्ट ईयर कहाँ पर होगी, तो इन्हीं को कहा जाता है ट्रॉयका। अब यहाँ पर ट्रॉयका इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि अभी ऐसा पहली बार हो रहा है कि तीन डेवलपिंग कंट्रीज़ और इमर्जिंग इकॉनमीज़ जो हैं वो मिलकर ट्रॉयका बना रही हैं। ये तीन कौन सी हैं? इंडिया, इंडोनेशिया और ब्राज़ील। दो हज़ार बाईस में मीटिंग ये जी ट्वेंटी की हुई थी इंडोनेशिया में, अभी हो रही है इंडिया में, नेक्स्ट ईयर होने वाली है ब्राज़ील में। तो ये तीनों ही देश ऐसे हैं जो कि इमर्जिंग इकॉनमीज़ हैं और डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, तो ऐसा पहली बार हो रहा है, जिस वजह से ट्रॉयका न्यूज़ में है। सिंपल सी चीज़ है, नेक्स्ट आते हैं जी ट्वेंटी है क्या, तो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, अब ग्रुप ऑफ ट्वेंटी वन हो जाएगा, तो जी ट्वेंटी वन हम इसके बाद से बोलेंगे इसको, ये मीटिंग ख़त्म होने के बाद से, या अभी भी इसको जी ट्वेंटी वन ही बोलेंगे हम। तो ये एक इंटरनेशनल इकोनॉमिक कोऑपरेशन है। जी ट्वेंटी फॉर्म हुआ था नाइनटीन नाइन्टी नाइन में। किस समय हुआ था? लेट नाइनटीन नाइन्टीज़ में फाइनेंशियल क्राइसिस आया था और उसने ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया को पर्टिकुलरली हिट किया था। तो उस टाइम पर नाइनटीन नाइन्टी नाइन में इसको, इस ग्रुप को फॉर्म किया गया था। इसमें ऐसी कंट्रीज शामिल हैं जो वर्ल्ड के पॉपुलेशन का सिक्सटी परसेंट जहाँ पर मौजूद है और ग्लोबल जी डी पी का एटी परसेंट इन कंट्रीज़ की तरफ से आता है। Global trade seventy five percent global trade का ये कंट्रीज़ मिलकर करती हैं। ये याद रखना है, जी ट्वेंटी का कोई भी परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है और जी ट्वेंटी का जो भी एजेंडा और वर्क होता है उसको कोऑर्डिनेट करने के लिए जो रिप्रेजेंटेटिव होता है उसको शेरपा कहा जाता है। जैसे जी ट्वेंटी शेरपा भारत की तरफ से कौन थे? अमिताभ कांत थे। ठीक है, अब यहाँ पर जी ट्वेंटी मेंबर्स की कुछ बात की जाए तो इसमें नाइनटीन कंट्रीज़ और एक यूरोपियन यूनियन है। अभी नाइनटीन कंट्रीज़ और दो यूनियन हो जाएंगे, एक यूरोपियन यूनियन, एक अफ्रीकन यूनियन। अभी नाइनटीन कंट्रीज़ कौन सी हैं? Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, U K, United States और यूरोपियन यूनियन। ये चीज़ें तो देख ही ली हैं कि ये रिप्रेजेंट करता है eighty five percent of the global G D P और seventy five percent of the global trade को, और two third of the world population in countries में निवास करती है। अब ये फ्लैग्स हैं सभी कंट्रीज़ के जो शामिल हैं इसमें, तो इनसे आप याद रख सकते हैं जी सेवन कंट्रीज़ ये हैं। जी सेवन कंट्रीज़ में अगर रशिया को भी शामिल किया जाए तो वो जी एट था, लेकिन अब तो जी एट जैसा कुछ है नहीं, ठीक है। और जी सेवन, जी एट इन सभी को मिलाकर और ये कंट्रीज़ को भी शामिल करके बन जाता है जी ट्वेंटी। अब यहाँ मैप में भी इन कंट्रीज़ को आप देख सकते हैं, तो पॉज कीजिए वीडियो को, मैप में थोड़ा अच्छे से इनको देख लीजिए। क्वेश्चंस की बात करते हैं अब। Who is India's current G twenty Sherpa? अभी कौन है? तो मैंने बताया बिल्कुल अभी अमिताभ कांत हैं। शेरपा होता कौन है ये भी मैंने बताया, पर्सनल एनवॉय होता है of the head of a member nation. ठीक है। When was G twenty established, कब स्टेब्लिश हुआ था? तो नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। ये भी हमने बात कर ली है। एम क्या है जी ट्वेंटी का? To secure global financial stability by involving middle income countries. G twenty summit twenty twenty three held in which country? दो हज़ार तेईस का कहाँ पर हो रहा है जी ट्वेंटी summit? इंडिया में हो रहा है। ठीक है। Which country holds the presidency of G twenty in twenty twenty two? दो हज़ार बाईस में किसने प्रेसिडेंसी संभाली थी जी ट्वेंटी की? तो वो भी हमने बात की, इंडोनेशिया के द्वारा की गई थी। अब यहाँ पर नेक्स्ट ईयर का पूछा जा रहा है, नाइनटीन्थ जी ट्वेंटी समिट जो दो हज़ार चौबीस में होगी वो कौन हेड करेगा? तो वो है ब्राज़ील, ऑप्शन ए करेक्ट है। तो इंडोनेशिया ने की थी लास्ट टाइम, अभी इंडिया कर रहा है, फिर करेगा ब्राज़ील।
What is the theme of G twenty summit happening in India? इसकी थीम है one earth one family one future या फिर वसुधैव कुटुंबकम। Which of the following is not the member of the G twenty? G G twenty का मेंबर इसमें से कौन नहीं है? मैप भी अच्छे से देखा हो गया देखा होगा तो याद होगा इंडोनेशिया है, मैक्सिको और टर्की भी है, सिंगापुर जी ट्वेंटी का मेंबर नहीं है। In which one of the following groups are all the four countries members of G twenty? इनमें से कौन सी ऐसा ग्रुप है जिसमें चारों कंट्रीज जी ट्वेंटी की मेंबर्स हैं? तो पहला ही है Argentina, Mexico, South Africa, Turkey, ये सभी कंट्रीज जी ट्वेंटी की मेंबर्स हैं। ठीक है, ये देखिए Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, U K, United States और यूरोपियन यूनियन। तो जो ऑप्शन में थी अर्जेंटीना, मैक्सिको, साउथ अफ्रीका और Turkey. Where was the first summit of G twenty held? अच्छा, ये अच्छे से याद रख लेना है। पहला समिट जो था जी ट्वेंटी का यू एस ए में हुआ था दो हज़ार आठ में। ठीक है। From where is the logo of G twenty summit inspired? Logo कहाँ से इंस्पायर्ड है? तो हमारे नेशनल फ्लैग से इंस्पायर है। ये वही चीज़ें हैं जो हमने स्टार्टिंग में देख ली हैं ऑलरेडी। तो बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। सारी कॉमन चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है यहाँ पर, और बहुत सारी ना जी ट्वेंटी समिट, क्योंकि ये मेन इवेंट तो अभी हो रहा है, लेकिन इससे पहले हम देखते हैं think twenty, business twenty, science twenty, ये सारी मीटिंग्स बहुत सारी हुई हैं। तो वो बहुत सारी हुई हैं, उन सबको याद रखना बहुत मुश्किल है, है ना, कितना याद करेंगे। तो एक चीज़ कर लीजिएगा, अगर आप स्टेट स्पेसिफिक एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपके स्टेट में जो भी मीटिंग हुई है उनको अच्छे से याद कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए फिर इसी के साथ एंड करते हैं इस वीडियो का। Thank you so much for watching. जय हिंद।